हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म Bsc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे suppositories के बारे में। Suppositories kya hota hai, आज इसी के बारे में आपके साथ हम डिस्कशन करेंगे, जो कि एक न्यू टॉपिक है आपके इस सेमेस्टर का, यानी कि इस क्लास का। प्रीवियस क्लास में मैंने आपको बहुत सारे क्लासेस में बताया हर्बल पोल्ट्रीज के बारे में, हर्बल बॉम्ब के बारे में, हर्बल ऑयल के बारे में। तो उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए suppositories के टॉपिक पर पहुँचे हैं, जिसका आज आपके साथ हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो suppositories kya hota hai पहले वो समझिए। Suppositories एक हर्बल मेडिसिन होता है जिसका उपयोग इन्फेंट वे, इनकॉन्शियस जैसे लोगों में करते हैं। कहने का मतलब ऐसे मनुष्य में करते हैं या फिर ऐसे बच्चों में कहता है जो इन्फेंट में हो। कहने का मतलब जो दूध पीते हो, मिल्क, ठीक, जैसे छोटा बच्चा है उसके लिए suppositories का उपयोग किया जाता है। जो अनकॉन्शियस हो, अचेत व्यक्ति हो, जैसे आप कह सकते हैं कि कोमा, कोमा में व्यक्ति हो, उसको suppositories का उपयोग किया जाता है। कहने का मतलब ऐसे व्यक्ति जो मेडिसिन टेक ना कर पाते हो, खा नहीं पाते हो, ठीक है, जैसे भाई जो व्यक्ति अचेत है, कोमा में है, तो उसको वो मेडिसिन यानी कि कैप्सूल, टैबलेट, सिरप तो पी नहीं सकता, तो उसके लिए suppositories का उपयोग किया जाता है। आपको पता है जो बच्चे छोटे हैं वो टैबलेट पी नहीं सकते, वो सिरप पी नहीं सकते। छोटे बच्चे दो तीन महीने का बच्चा है, एक दो, एक दो महीने का बच्चा है, तो उन सबको, जो कि एक suppositories मेडिसिन है, तो उन सबको मेडिसिन suppositories के द्वारा दिया जाता है, उसकी सहायता से दिया जाता है। आगे समझते हैं, या आप एक और हो सकता है भाई, ये suppositories ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जिनको कुछ खाने में वोमिटिंग हो जाए। कहने का मतलब जैसे आप कोई फूड, फूड मटेरियल ले रहे हो, खा रहे हो, तो आप जैसे ही कोई फूड मटेरियल खाएँ आपको वोमिटिंग हो जाए, तो ऐसे पेशेंट को, ऐसे लोगों को suppositories की आवश्यकता होती है, ठीक।
तो suppositories का उपयोग हमारे बॉडी के पोर से किया जाता है, यानी कि suppositories एक प्रकार की मेडिसिन होती है जो हमारे बॉडी में ट्रांसफ़र की जाती है बाय द पोर। आपके बॉडी में जितने भी पोर हैं, like nasal pore, rectum pore, vagina, urethra, nasal pore या फिर ईयर पोर, तो आपके बॉडी में जितने पोर प्रेजेंट है उसके थ्रू suppositories मेडिसिन को सेंड किया जाता है, भेजा जाता है या फिर डाला जाता है, इंटर किया जाता है। जो suppositories होता है वो बेलनाकार हो सकता है, यानी कि सिलेंड्रिकल होता है, और जो suppositories होते हैं वो जैसे मान लीजिए एक पार्टिकुलर के लिए होता है। जैसे मान लीजिए अगर suppositories आपके नोज़ल पोर के पास कोई प्रॉब्लम है तो नेज़ल suppositories के द्वारा मटेरियल को ट्रांसफ़र किया जाएगा। अगर आपके रेक्टम में कोई प्रॉब्लम है तो रेक्टम के द्वारा, सपोज करिए आपके रेक्टम में कॉन्स्टिपेशन है, अपच है, तो वहाँ पे उस मटेरियल को ट्रांसफ़र किया जाता है जो कि एक पेस्ट के रूप में होता है। और हर का एक वेट होता है, जैसे आपको पता है भाई, अगर आप कोई मेडिसिन ले रहे हो वो कितने एम जी का लेंगे वो आप वो डिपेंड करता है, ठीक, आपके बीमारी के ऊपर, ठीक, आपको कितने ज़रूरत की आवश्यकता है कि आपको दो सौ एम जी या सौ एम जी या फिर कितने एम जी की दवा आपको लेनी है, तो इसके, इसके अकॉर्डिंग आपको वो वेट के हिसाब से दिया जाएगा। तो suppositories क्या है उसको समझिए, बेसिक कॉन्सेप्ट। तो suppositories क्या है, एक प्रकार की मेडिसिन है, वो उस व्यक्ति पे यूज किया जाता है जो अचेत हो, उन बच्चों पे यूज किया जाता है। अचेत क्या मतलब जो कोमा में हो, या जिसको जो दवा ना खा पा रहे हो, वोमिटिंग हो जाए कोई चीज़ खाने पे, या छोटे बच्चों में जो नवजात शिशु होते हैं उन पे जो दवा नहीं ले पाते, तो उनमें suppositories का उपयोग किया जाता है। इसमें होता क्या है, मेडिसिनल प्लांट के पार्ट को सॉलिड या फिर सेमी सॉलिड बना लिया जाता है डोज के रूप में, मेडिसिन के रूप में, ठीक है। और इसको हमारे बॉडी में जितने पोर हैं, अगर आपको आपके अंदर बहुत सारे पोर हैं, nasal pore, rectum, vagina, ear और यूरेथ्रा, इनके द्वारा आपके बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाता है।
ये एक पार्टिकुलर जो है कि जैसे मान लीजिए आपको नोज़ल पोर में कोई प्रॉब्लम है तो नोज़ल पोर द्वारा, ठीक है, नोज़ल में अगर कोई प्रॉब्लम है तो नोज़ल suppositories, ठीक है, रेक्टम में कोई प्रॉब्लम है तो रेक्टल suppositories, यू अब वेजाइना में कोई प्रॉब्लम है वेजाइनल suppositories, यूरेथ्रा में कोई प्रॉब्लम है तो यूरेथ्रा suppositories, नेजल पोर में कोई प्रॉब्लम है तो नोजल suppositories का उपयोग करते हैं। कह रहे कि एक पार्टिकुलर के लिए अलग अलग प्रकार की जो है कि suppositories का उपयोग करते हैं, ठीक। तो आपके बॉडी में यही चार पांच पोर दिखाई पड़ते हैं जिसके द्वारा आपके बॉडी में उसको ट्रांसफ़र किया जाता है। आगे लिखा है where they melt over dissolve in the body temperature. तो सॉलिड सेमी सॉलिड में रखा जाता है क्योंकि वो आपके बॉडी के टेम्परेचर थर्टी सेवन पे जाए आपकी बॉडी में और वो वहाँ पे क्या हो जाए, डिजॉल्व हो जाए, घुल जाए, या फिर ninety eight point five four Fahrenheit में, एक्सेप्ट लोकलाइज्ड सिस्टमेटिक इफेक्ट, ठीक है, यानी कि उसमें कोई सिस्टमेटिक इफेक्ट नहीं दिखाई पड़ेगा। In preparation of suppositories the basic medium में be cocoa butter, hydrogel, glyceride, gelatin and polyethylene glycol and different herbal material depend upon suppositories. यानी कि suppositories जब बनाया जाता है उसमें बहुत सारे मटेरियल डाले जाते हैं, जैसे cocoa butter, hydrogel, glyceride, gelatin, polyethylene glycol, ये सब मटेरियल डाले जाते हैं, ठीक है। आगे समझते हैं suppositories. Suppositories are mainly used infant, यानी कि मैंने बताया छोटे बच्चों में, ओल्ड पर्सन बूढ़े व्यक्ति में, पोस्ट ऑपरेशन पेशेंट जो कोमा में चले गए हों, जो खाने खाने में या फिर दवाई को मेडिसिन को निगल ना पाते हो, खा नहीं पाते हो, या ऐसे व्यक्ति जिसको खाना खाने पे वोमिटिंग हो जाए, भोजन करने में वोमिटिंग हो जाए, उन व्यक्ति को suppositories दिया जाता है, जो कि रॉड शेप्ड या ओवल शेप्ड या आप कह सकते हैं कि conical shape, cylindrical shape, bullet shape या टर्पाइडो शेप्ड का क्या हो सकता है आपका suppositories हो सकता है। देखिए suppositories देखिए क्या है, suppositories का मतलब यही है कि जैसे मान लीजिए आप अचेत अवस्था में आप भोजन नहीं कर सकते, दवा नहीं ले सकते, तो आपके लिए ट्रीटमेंट के लिए दवा तो इम्पॉर्टेंट है, तो जो दवा है वो suppositories के रूप में आपके बॉडी में ट्रांसफ़र की जाएगी। तो आपके बॉडी में जितने पोर हैं भाई, रेक्टम पोर है, नेज़ल पोर है, ईयर पोर है, वेजाइनल पोर है, यूरेथ्रा पोर है, उसके द्वारा आपके बॉडी में उसको ट्रांसफ़र किया जाएगा, ठीक। तो ट्रांसफ़र किया जाएगा तो अगर आपको जहाँ पे प्रॉब्लम है उस प्रकार से जो है कि suppositories का उपयोग करते हैं। अगर आपके नेजल्स में कोई प्रॉब्लम है तो नेजल suppositories, रेक्टम में कोई प्रॉब्लम है तो रेक्टल suppositories, वेजाइनल में कोई प्रॉब्लम है तो वेजाइनल suppositories. तो जितने भी प्रॉब्लम होते हैं उस हिसाब से वो ट्रांसफ़र किया जाता है। तो लिखा गया आगे on the basis of suppositories, types of suppositories लिखा गया on the basis of organ used suppositories are following types which are given as below. तो suppositories जैसे आपका पहला आता है रेक्टम। अगर आपके रेक्टम में कॉन्स्टिपेशन है, अपच हो रहा है, भोजन नहीं पच रहा है, तो उसमें rectum suppositories का उपयोग किया जाता है। इसमें क्या होता है, जो आपका suppositories है वो रेक्टम के थ्रू आपके बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाएगा, ठीक, जो कि रॉड कॉन कॉनिकल शेप्ड का हो सकता है, वो आपके बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाएगा, जो कि वो पार्टिकुलर कार्य करेगा। तो वही लिखा गया it is enter into the rectum for the systematic effect. अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है तो उसके इफेक्ट के लिए भेजा जाएगा। It is generally made from cocoa butter, it is cone shaped, ठीक। तो यहाँ पे सिर्फ इतना ही था, ये एक्स्ट्रा पॉइंट इसमें ऐड हो गया है। आगे समझते हैं। फिर आता आपका veginal suppositories. Veginal suppositories में क्या होता है, it is inserted in the vagina, इसको वेजाइना में ट्रांसफ़र किया जाता है, and also known as pessaries, ठीक, पेसेरिस, पेसेरिस को वेजाइनल suppositories कहते हैं। तो पेसेरिस में क्या होता है, इसमें ड्रग को ट्रांसफ़र किया जाता है इसके द्वारा, जो कि अगर फीमेल जेनाइटल पार्ट में, यूरिनरी ट्रैक में अगर कोई प्रॉब्लम है, कंस्ट्रक्शन है, तो उसमें इसको ट्रांसफ़र किया जाता है। तो इसमें दो से तीन ग्राम जो कि suppositories ट्रांसफ़र किया जाता है, जो कि रॉड शेप या फिर कोनिकल शेप का होता है। थर्ड आता है आपका यूरेथ्रल suppositories. जो यूरेथ्रल suppositories होता है इसको यूरेथ्रा के द्वारा इंटर किया जाता है, जिसको हम लोग यूरेथ्रल कहते हैं, यूरेथ्रल बाइगियस कहते हैं, जो कि सिलेंडर का लॉन्ग होता है और जो दो से तीन, दो से चार ग्राम का होता है। तीसरा आता है आपका nasal suppositories. जो nasal suppositories है ये आपके बॉडी में इंटर किया जाता है नेजल कैविटी के द्वारा, जिसको नेजल बाउजियस कहते हैं। जो थिन होता है, बहुत ही पतला होता है, लांग होता है, वो सिलेंडर यानी कि बेलनाकार का होता है।
ये आपके बॉडी में नेजल पोर के द्वारा ट्रांसफ़र किया जाता है। जो suppositories है वो एक से दो ग्राम का होता है जो आपकी बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाता है। यानी कि जैसे आप दवा लेते हैं, भाई इतने एम जी का दवा होना चाहिए, आप कोई बीमारी है तो आप इतने एम जी का दवा लेंगे, तो suppositories तो वो एक या दो ग्राम में आपके बॉडी में ट्रांसफ़र की जाती है। जो suppositories है वो पहले के टाइम में किया जाता था। अगर आज के व्यक्ति, आज के ज़माने में किसी व्यक्ति को वोमिटिंग हो रही, खाना नहीं पा ले पा रहा है, तो उसके, उसको, उसे इंजेक्शन लगा दिया जाता है। तो पहले इंजेक्शन नहीं हुआ करते थे, तो उस टाइम suppositories का उपयोग करते हैं। जो कोई बच्चा अचेत है तो उसको suppositories नहीं खाना खा पा रहा है तो उसको suppository इंजेक्शन लगा दिया जाता है आज के डेट में, लेकिन पहले suppositories का उपयोग किया जाता है। तो इसका क्या एडवांटेज है पहले वो समझिए। The person who are patient who are not able to drug such as unconscious patient, child, old person, they cannot be easily treated by, sorry, treated with suppository. They can be treated by suppositories. यानी कि ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है suppositories जो खाना न खा, यानी कि जो अनकॉन्शियस हो, अचेत हो, छोटे बच्चों में, या फिर ऐसे पर्सन जो कि वोमिटिंग करने में उनका भोजन न, यानी कि भोजन न निगल पाते हो, तो उन सबको suppositories दिया जाता है। ये इसका एडवांटेज है। नेक्स्ट एडवांटेज है it is produced local और systematic effect in on the body. ये बॉडी पे बहुत ही थोड़ा बहुत इफेक्ट करता है, बहुत ज़्यादा इसके साइड इफेक्ट नहीं है। Third, they are inserted into rectum for promoting evacuation of bowel. तो यानी कि ये रेक्टम में डाला जाता है। अगर आपके रेक्टम में कोई प्रॉब्लम है, कहीं भी प्रॉब्लम होंगे तो उस प्रकार के प्रॉब्लम में आपको वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाएगा। अगर आपके नेजल पोर में, माउथ में कहीं भी प्रॉब्लम, जिस प्रकार के प्रॉब्लम होंगे उस प्रकार से आपके बॉडी में इंटर किया जाएगा। नेक्स्ट आता है it is suitable for replace the drug and has irritable effect on gastrointestinal drug. ये बहुत ही सुटेबल होता है, इसको आसानी से आप रिप्लेस कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। इसको आप आसानी से जहाँ भी ट्रांसफ़र करना है ट्रांसफ़र कर सकते हैं और इसका गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल पर इफेक्ट नहीं, जो भी इफेक्ट होगा डायरेक्ट उस पार्टिकुलर प्लेस पे होगा जहाँ पे प्रॉब्लम है। नेक्स्ट आता है the drug is suppositories are slowly absorbed by absorbed and given suppository action. यानी कि आसानी से बॉडी में घुलता है यानी मेल्ट होता है और धीरे धीरे अपने प्रभाव को दिखाता है। डिसएडवांटेज क्या है? It can be prepare easily, इसको आप आसानी से इजली कर सकते हैं।
नेक्स्ट है it need special storage condition, इसको एक स्पेशल स्टोरेज कंडीशन चाहिए होता है, यानी कि टेम्परेचर इसका हमेशा मेंटेन होना चाहिए। अगर मेंटेन नहीं है तो ये बनाया नहीं जा सकता, ठीक है, क्योंकि आपके बॉडी में 37 सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, अगर उससे ऊपर इसका टेम्परेचर हुआ तो वो नष्ट हो जाएगा। It can in prehensement to patient, यानी कि ये पेशेंट को पेशेंट में ट्रीटमेंट करने का उपयोग करता है। तो ये रहा आपका suppositories. अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे suppositories के बारे में अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, यानी कि हर्बल टी के साथ। अगर अभी तक आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो आप अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में हर्बल टी के साथ में।